क्या आप जानते हैं कि बच्चों में liver disease के अर्ली साइंस क्या हैं और इन्हें पहचानना क्यों ज़रूरी है? आइए आज विस्तार में बात करें इस इम्पॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, जिसमें हम ये समझेंगे कि बच्चों में शुरुआती लक्षणों को कैसे पहचाना जाए और उनके सेहत को और भविष्य को कैसे सुरक्षित रखा जाए। नमस्कार, मैं हूं doctor Arvinder Soin, Chief Liver Transplant and Hepatobiliary Surgeon, Medanta the Medicity Hospital, Gurgaon. बच्चों में liver disease का पहला ऐसा लक्षण है जॉन्डिस। जॉन्डिस यानी कि आंखों का पीलापन, पेशाब का बहुत ज़्यादा पीलापन और मोशन या स्टूल का बिल्कुल फीका पड़ जाना, जिसको कहते हैं क्ले कलर्ड वाइट स्टूल्स। ये तब होता है जब liver में बिलिरुबिन जो बनता है उसका प्रोसेसिंग नहीं हो पाता है बच्चों में liver disease की वजह से, और वो बिलिरुबिन वैल्यू दो या ढाई से बढ़ जाती है, तो तब होता है जॉन्डिस। दूसरा बच्चों में जो सीरियस साइन होता है liver disease का वो है poor growth, both mental and physical. तो बच्चों में जब क्रॉनिक liver disease होती है, यानी कि लंबे अरसे से liver disease चल रही होती है, यूजुअली पैदा होने के कुछ हफ्ते या कुछ महीनों बाद से, तो उनकी डेवलपमेंट पे फ़र्क पड़ता है, उनके माइलस्टोन्स स्लो हो जाते हैं। माइलस्टोन्स होते हैं जैसे पेरेंट्स को पहचान पाना, क्रॉलिंग करना, वॉकिंग करना, बोलना, तो ये माइलस्टोन्स डिले हो जाते हैं। उनकी फिज़िकल डेवलपमेंट में फ़र्क आता है, यानी कि उनकी हड्डियों की ग्रोथ में, उनकी हाइट में फ़र्क पड़ जाता है। और जब बहुत एडवांस liver disease होती है तो उनकी मेंटल कैपेसिटी में भी फ़र्क आ सकता है। तो जब liver disease हो और उसका सही समय पे इलाज हो जाए या अगर ट्रांसप्लांट की ज़रूरत हो तो ट्रांसप्लांट हो जाए, तो फिर एक कैचअप ग्रोथ होती है, यानी कि जो ग्रोथ कम हुई है वो फिर liver ठीक होने के बाद सही हो जाती है। बच्चों में liver disease का तीसरा लक्षण है पेट की स्वेलिंग। अब पेट की स्वेलिंग तीन कारण से होती है बच्चों में। एक है liver के एनलार्ज हो जाने से, liver के बढ़ जाने से वो पेट फूला फूला लगता है। दूसरा है स्प्लीन या तिल्ली के एनलार्ज हो जाने से, जो liver disease में पोर्टल हाइपरटेंशन होती है उससे तिल्ली पर प्रेशर पड़ता है और वो फिर बढ़ जाती है। और तीसरा कारण है पेट में पानी इकट्ठा होने से। ये तीन कारण से पेट की स्वेलिंग होती है liver disease वाले बच्चों में। बच्चों में liver disease का एक इम्पॉर्टेंट जो चौथा सिम्टम हम बताएंगे वो है खारिश होना, इचिंग होना, जिसको मेडिकल टर्म्स में प्रूराइटिस बोलते हैं। वो इसलिए होता है क्योंकि बच्चों में liver disease और जॉन्डिस आने से बाइल सॉल्ट्स पूरे स्किन में, बॉडी में सब जगह इकट्ठे हो जाते हैं और फिर बहुत इचिंग होती है, खारिश होती है। तो उससे बच्चा सो नहीं पाता है, रात को रोता है, पेरेंट्स भी नहीं सो पाते हैं। तो इससे एक सीरियस लाइफ क्वालिटी का डिस्टर्बेंस हो जाता है। बच्चों में liver disease का पांचवा सिम्टम है हेपेटिक एन्सेफेलोपैथी, यानी कि liver फेलियर का दिमाग पर इफेक्ट। तो उससे बच्चे सोते ज़्यादा हैं और कंफ्यूज्ड होते हैं, रोते ज़्यादा हैं, इरिटेबल होते हैं और कभी-कभी प्री कोमा स्टेज या कोमा स्टेज में भी जा सकते हैं। तो ये पांचों जो लक्षण हैं ये liver disease का संकेत देते हैं और इनको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए और बच्चों के liver स्पेशलिस्ट से ज़रूर मिलना चाहिए अगर इनमें से कोई भी लक्षण दिखे। बच्चों में liver disease के लक्षणों को पहचान कर समय पर ट्रीटमेंट लेना बहुत ज़रूरी है। अगर इनमें से कोई भी लक्षण आपके बच्चे को है तो पीडियाट्रिशियन से या पीडियाट्रिक liver एक्सपर्ट से अवश्य मिलें।